प्रीवीद जरतियों आज हम बात करेंगे भारत के अफवाा तंतर और जली वाज़िक के बारे में एक निर्दारित जल मार्ग द्वारा जल के प्रवा को अफवा का जाता है तो हम सबसे पहले चीज हम अफवा क कि से कहते हैं जल का एक निशित मार्ग में प्रवाित होना अफवा कहलता है इस परकार कि जल मारगों का जब जाल जो है वो एक रवा तंतर कहलता है किषी क्षेटर का अफवाय प्ति रूफ वहाँ की कुछ कारकों द्वारा प्रवावित होता है जो कारक मेतफूर्ण हैं प्तृधों में मेदानी भागे, पर्वत है, पठार है, या कोई समी परतिक शेत्र में जीली उक्षेत्र है, ये सबी जो कारक हैं, वो स्लाकरती के अंदगत, अथात्मा की भूगर्व, बोतिक स्तीती जो है, उस पर अधारित होते हैं, दूसरा जो महतुपूर कारक है, वो चक्टान का है, तो अपर्दन कम मात्रा में होगा, किसी स्तान के चटाने कोमल है, तो अपर्दन की जो गती है, वो तीवर होगी, और अपर्दन कोमल चटानों में तीवर होने के कान गर्थ बन जाएंगे, लेकिन कठोर चटानी भाग होगा, तो वहां गर्थ नहीं बनेंगे, किसी स्त कि अफवाय प्रतिरूप के निर्धार्ण में उसी से उस अफवाय तंत्रिक में जल के बैने की गती जल की दीशा सभी तत्य निर्धारित होते हैं विवर्तनिक रियाओं के में अंतगत भूकम और जोलामुकी जैसे कारक महत्वपून रूप से आते हैं अचानक इस इस्तान पर भूगर्विक गती वीदियां होती है और बुकम्या जोलामुकी जैसे स्थीति आने पर पूर्व जो भूगर्विक सरचना और सलाकरती है वो छिन्विन हो जाती है एसी स्थीति में जो नया गटना करम हुआ विवर्तनी का रूप में उसके कार्ण बह विश्य में उस पर एक नया प्रतिरूप का जन्म हो जाता है और पुराना प्रतिरूप खंडित हो जाता है। प्रवाय जल की मात्रा अधिक होगी जहां प्रवाय जल की मात्रा अधिक होगी उस स्थान पर अपरदन की मात्रा भी अधिक होगी वहां जल के बहने की जो एक मार गे वो भी बड़ा होगा जल की मात्रा अधिक होगी दूसरी स्थान पर जहां वर्शा ही कम होती है वहां जल क मातरा कम होगी और जल की मातरा कम होगी तो मे निदियों का जो चोड़ाई ये विश्थार व हो भी कम होगा, वो प्रभावा के समय के नुसार उसमें घटत या बढ़त कितनी होती है, प्रशारी तुम्हें जल का लेवल अधिक हो जाएगा, लेकिन सीदकाल और जलकाल दिरे दिरे कम हो जायेगा तो ये सबी जो कारकंवाक्षां मुद्ध रूमा रूक्षा प्रुप दूसरा है जली नुमा प्रतीरूप अभीकेनेधिय प्रतीरूप गुम्मदाकरती प्रतिरूफ ये विबिन जो मैतवपन प्रतिरूफ है तो हम सबसे पहले बात करते हैं जब अपवाय की आकरती रक्ष के समान हो जाती है तो वह अपवाय के प्रतिरूफ को हम दुरूमाकरती प्रतिरूफ कहते हैं इसका अतात पर ये है कि जैसे एक रुख्यदी है अन्य साइग नदियां है ये अलग-अलग प्रकार की इस्तने से नदियां कर मिलती है और वह प्रतिरूप जो है वह प्रतिरूप हो जाएगा दुरुमाकरतिक प्रतिरूप तो ये इस तरह का जो प्रतिरूप उत्पन होगा ये प्रतिरूप कहलाएगा दुरुमाकरतिक प्रतिरूप तूसरा अब जो प्रतिरूप की हम बात कर रहे है वे है जब नदिया किसी पहाड़ी के चारों और विक्रिण होती है तो इस प्रतिरूपे अरिय प्रतिरूप का निमान होता है जैसे माली जी एक पाड़ी है इसके चारों और से जो विक्रन होती है बाहर की और निकलती है तो ये जो प्रतिरूप है ये प्रतिरूप अरिय प्रतिरूप कहलाएगा तीसरा अभी केंद्य प्रतिरूप में नदियां किसी घर्त या जील में गिरती है तो अगर जैसे कोई प्रतिरूप की बात करें ये एक जील है और इस जील में जब कोई नदी आकर गिरती है तो ये जो प्रतिरूप हुआ ये है प्रतिरूप हो गया हमारा अभी केंदे प्रतिरूप अथा, सारी की सारी नदियां अलग-अलग ज़ाओं से इस जील वाले की शत्र में आकर मिलती है जाली नुमा जो प्रतिरूप होता है, उसमें साइक नदियां एक दूसरे के समाना अंतर बैती है तता गोंड साइक नदियों के दोनों और आकर मिल जाती है तो जो जाली नुमा अप्पा प्रति रूप है उसमें एक जाल बन जाता है इस तरीके से दोनों तरफ से नदियां आकर मिलती है और जाली नुमा प्रति रूप का निर्मान होता जाता है इन साइक नदियों में भी साइक नदियां एक करम के रूप में आकर मिलती है ये जो प्रतिरूप है ये प्रतिरूप हमें कहलता है जाली नुमा प्रतिरूप एक जाल की आकार में इनका निर्मान हो जाता है बारती अफ़ा के प्रतिरूपों का अध्यन बड़ा रोचक है विशाल मेदान में जो अफ़ा प्रतिरूप पाया जाता है वो सामने रूप से दुरुमा करती के अब रक्षा का प्रतिरूप पाया जाता है जबकि हिमाले परतमाला के प्रशित पूरी पाडियों में जो अफवा का प्रतिरूप है जाली नुमा पाया जाता है प्राइडी पिये जो नदिया है वो आईता का प्रतिरूप का निर्मान करती है थार मरस्तल में सामन्यूट से अभी केंद्रे प्रवार का प्रतिरूप मिलता है तो हम अगर भुगर्विक सरचना या बोतिक प्रदीशों के आदार पर बात करें तो आप देखें सपस्ट हमने महतुपुन अफ़ार प्रतिरूप की बात करी व्रक्षाकार प्रतिरूप भिशाल मेदान इमाले प्रवरांचल में जहां वर्षाति अधिक्तम होती है वह जाली नुमा प्रतिरूप मिलता है प्राइदीपी नजियां जो है प्राइदीपी बठारी बाग में वो आईताकार प्रतिरूप बनाती है थार के मरस्तल में अभी के इंद्जी अफवा प्रति रूप मिलता है अगर आगे बात करते हैं अफवा तंत्र के प्रकार अफवा तंत्र के प्रकार में सबसे पहला प्रकार आता है अनुगामी अफवा अनुगामी अफ़ा है दक्षिनी भारत का जो अफ़ा तंत्र है वो मुखे रूप से इसी फिकार का है यहां की जो अधिकांस नदिया वो पस्षिनी गांट से निकल कर पूर्व की और बैती है तो जो हमारा मैतुपूर्ण कर भाग है उसमें अगर आप देखेंगे तो आप कि अधिकांस नदिया जो है इस प्राइदी पर बठारी भाग में जो दक्षिनी भारत का प्रवार प्रतिरूपे यह सहियाद्री प्रत्माला जली बाज़क का काम करती है अधिकांस नदिया इस और से निकल कर पूर्व की और बैती है और बंगाल की खाड़ी में अपना ज और में पिरियार, पुन्नम्मी, सहरावती नदियां पश्रीमिकार में ले जाता है पश्री में तठी मेदान सक रहे हैं अधयां नदियों के लंबाइ भी कम है नेमड़ा और तापती नदियों प्रंसों काविपा हिमाले फर्वत स्रीमान कालियाल चलके समय हुआ था इन ब्रंसों में नदिया पुरू से पच्छिन की और बहे कर अरब साविर की और अपना जल प्रवाइद करती है तो अनुगामी जो अपवापरती रूप है वे डाल का अमिशन करता है दूसरा प्रवापृति रूप है अनुवरती, अप्रवापृति रूप है अनुवरती में दक्षिनी प्राइदीप के उत्ति पाका डाल उत्तर की और है इसलिए विंदय चलो सत्वकूरा पर्विस से निकलने वाली न Signal उत्तर की और बैतीवी यमौनावगंगा में मिलती है तो ये जो प्रवाक्रम है इसमें उत्तर का जो भाग है वो उत्तर की ओर होने से ये नदियों का प्रवाक्रम भी डाल कानेशन करते हुए उत्तर की ओर है इसलिए ये जो प्रवाप्रति रूप कहलाता है वो अनुवर्ति प्रवाप्रति रूप इसमें चंबल, केन, सिंद, बेत्वा, सोन, आदी, महतुपून नदियां हैं ये नदियां अनुवर्ति अफवा बनाती है मध्य जीव कल्प में इन प्रदेश की नदियां टेती सागर में बहुत सा उशाद बाहत पर जमा कर देती थी बाद में उत्तर बारत का निर्मान होने पर इस प्रदेश की नदियों ने गंगा नदि के क्रम में संपक्सापित कर लिया रहा एक महतुपून तीसरा प्रकार है अध्यारोपित अफवा है समय के साथ साथ आईटा का रफवा प्रतिरूप इंडियन सहलों के एक्षितर में हमें मिलता है जालीदा रफवा प्रतिरूप पूरु सीबूम के पुराने वलित परदों में हमें जालीदा रफवा प्रतिरूप भी दिखाई देता है अरिय प्रतिरूप अमरकंटक से निकलने माली जो नर्मदा सोन और मान नदी है ये अरिय प्रतिरूप का स्थे स्चुधान प्रस्तूत करती है ब्रक्षनुमा प्रतिरूप दक्षिनी भारत के अरिकास नदीयां इसी प्रिकार का ब्रक्षनुमा प्रतिरूप बनाती है रेक्षाँ द्वरा ही अप्वाता तंत्र का सीमांकन होता है वास्तों में जलीव वाज़क द्रातल पर्स्तित उंची सलाक्रतियां होती है जो की पर्वस रेजियों के रूपने होती है ये निद्यों के एप्वा को निर्धारीत करने के साथ-साथ उनके फ्रादेशिक से मांकन में भी एक मेत्वोन भूमी का अदा करती है भारत के अपवायत अंतर के विखास में चार प्रमुग जली वाजकों का योगदान है ये जली वाजक निम्न है अगर सबसे पहला जली वाजक हम बात करेंगे तो जब आप भारत के मानचित्र के जिस्टी कों से देखते हैं और जब हम इस जिस्टी कों से मानचित्र के जिस्टी कों से बात करते हैं तो आप देखें कि सबसे पहले हिमाले जली वाजक है हिमाले जली वाजक के सेंस में है कि यहां से ये जो संपुन भागे ये एक मुक्य जली बाज़क रेखा की रूप में जाना जाता है इस तान का जो जल है वो जल यमुना और गंगा के नाम से ओकर बंगाल की इकाड़ी की और मुग कर जाता है इस तान का जो ढ़ाल है ये जो मद्यवर्ती पाड़ियां है जिसमें सत्पूरा, मादेव, मेकाल, केमूर इनके उत्तर का डाल उत्तर की और मुग कर जाता है तो ये दूसरा जली बाज़क मुक्य जली बाज़क पस्षिम में अगर बात करें तो ये अरावली सेनी है अरावली सेनी के पस्षिम का तरफ का जल पश्चिम और दक्षिन की तरब मुग करता है और आंतरी खफ़ा प्रतिरूप का निर्मान करता है उसके बाद ये जो आडियों का करम है पश्चिम इगांट का ये पूरा का पूरा बाग इसका अधिकांस जो भाग है वो नदियों को पूरू की और अधात पश्चिम इगांट से निकलने वाली नदियां पूरू की और बहते हैं वंगाल की खाडी में कुछ नदियां जो है वह चोटे अपवाय करम के का निर्मान करते हुए अरफ सागर में भी अपना जल गिराती है तो ये भी एक डिवाइडिशन का काम करता है तो हम चार मेज़र खंड दीसाइड करते हैं हिमाले जली वाजक, अरावली जली वाजक के रूप में भशीमी वाग में पशीमी गांट जली वाजक और सत्पुडा मादे में मेकाल हिमाले जली बाज़क भारती अफ़ातंत के लिए एक मान जली बाज़क का जाता है जो भारत चीन के अफ़ातंत को नियंत्रित करता है कहीं पुरुगामी नदियां जो कि उस भूपा के निर्मान के पहले भी उसी दिशा में वेती थी एसी पुरुगामी नदियों में सिंदू, सतलस, तिस्ता, ब्रहंपुत्र नदिया जिन्होंने की हिमाले के निर्मान से पहले भी बहती थी और जब कोई पाड़ी या परवस रंकला का निर्मान हुआ तब भी अपनी तिवर्तम गति के साथ उस पाड़ी को कारते हुए अपने पूरु मार्ग में ही गमन निरंतर जारी रखा एसी जो नदियों होती हो पूरुगामी नदिया कहलाती है एसी नदियों में मुख्योदारन के रूपे सिंदू, सतलस, इस्ता और ब्रहंपुत्रे पूछा जाता है पृतियों की परिक्षाओं में भी जल्य भाजक को कारते और तिबत के पठार से प्रारम होती है अरावली भारत की दूसरी महतुपुन जल्य भाजक है जो गौंगा प्रहंपुत्र अफातंत और सिंदू अफातंत के मद्य एक जल्य भाजक का काम करती है ये दोनों को अलग करती है उत्तर में इमाले पर पासे प्रागर राजस्तान होते वे गुजरात तक लगवल 900 किलोमेटर के लंबाई में ये फैली हुई है मद्य भारत में से सत्पूरा, मादे, मेकालो, केमूर की पाडियां जो है मेदानी भारत और पठरी भारत के बीच जल्य भाजक का काम करती है इसकी लगवल 900 किलोमेटर है पश्यमेगाट स्रंखला जो की लगवल 1600 किलोमेटर लंबी है प्राइदी भारत को सबसे महतोपून जल्य भाजक रेखा के रूप में जानी जाती है पश्यमेगाट जल्य भाजक बंगाल की खाड़ी के अफ़ातंतर वे अरब सागर में गिरने वाली नदियों के अफ़ातंतर को विवाजित करता है अथात पश्यमेगाट से हम दो अलग-अलग अरब सागरी अपवाय और बंगाल की खाड़ी के अफ़ा का विवाजन करते हैं उप्युक्त प्रमुक जल्य भाजकों के अत्रिक्त बहुत कुछ चोटे जल्य भाजक भी है जैसे पूरी भारत में गारो, कांसी, जहेंतियां, पटकोई, नागा पाड़ी, मीजो पाड़ी, बराग बैसिन और मीजोरं की नदियों के वीज़ा लिवाजक का कारिय करती है अफ़ातंतर के विकास की आज हम बात करते हैं तो देखे, बारत में अफ़ातंतर के विकास में बूगर्भी गटनाओं का एक मेहतवपुन योगदान रहा था अफ़ातंतर में अनेक बार परिवरतन हुये और अनेक बार परिवर्तन होने के करम में टर्सरी उक्स में विशेश कर परवत निमान कारी भूगल चलो कान उत्री बारत की नदियों के करम में महतुपुन प्रवा परिवर्तन आया टेती सागर का तल उपर रुखने से उसका जल एक नदी के रूप में हसम के पूरू से करम से हिमाले समानां से प्रवाइत होते हुए सुलेमान किर्थर सेनियों के सारे सारे उक्तर प्रश्रिम कोने तब कोच गया दक्षिन में मुड़ता है और अपसागर में प्रायत होने लगा पैसको एक रुद्वान थे जिन्नों ने इस नदी को इंडो ब्रम या पिल्क्रिम सिवालिक नाम दिया था यह हमारे तरसरी काले से पहले की एक नदी थी इस एच्टियासिक नदी की तीन साईग नदिया थी पोटपार के पठार के उथान के कारण यह परनाली क्षिन ब२ हो गई, चिंद बिन हो गई, समाप्त हो गई तता नदी का जो उत्तरी भाग है वो सिंदो नदी की रूप में विक्षित हुआ, मुख्यदारा का सेजबाग वीप्री दिशा में वर्तमार गंगा नदी की रूप में प्रवाइत होकर वंगाल की खाड़ी में गिरने लगा, कालांतर में गंगा वर उसकी साइक नदीों के अनेक बार परिवर्तन हो गए, भूविक्यनिकों का मानना है कि एतियासिक व्यूमें सत्ला जो है यमुना राजस्तान में वोकर वैथती थी, लेकिन हिंदों की पुरानी पानेता जिसे हम सर्श्वती नदी जो की अबलुफ्त हो गई है, मानतें कि गकर गाटी में फ्रवा सोटा गया, विविन प्रकार के क्रम बने, बिगडे और पुने नए क्रमों का निर्मान हुआ, लगबग 200 वर्षपूर गंगा वर ब्रंपूत नदियां 240 किलोमेटर की दूरी पर वैती थी, बाद में ब्रंपूत नदी मदूपूर वनों के पुर में मेगना में मिल गई, और लगबग 110 वर्षपूर किसी बोगर्भी कल्चल के प्रंपूत नदी अब मदूपूर वनों के परश्चिम में फ्राइथ होने लगी, गंगा की सायक, सोन, गागरा, दामोदर, कोशी, आदी नदियों के मार्ग में भी अनेक बार हमें परिवर्टन दिखाई देते हैं, पेश्को मौदे के अनुसार, प्राचिन एतियासिकाल में एक अन्य नदी जो पूरू से प्रश्चिम के प्रश्चिम के प्रवाइथ होती थी, ये तिबबत की नदी सांपू के सिंदू नदी की गाटियों में उकर उत्तर प्रश्चिम की और आकसस जील में मुआना बनात थी, कालांता में अटक नदी द्वारा इसका अफ्रण होने पर तिबबत की नदी दक्षिम जीसा में प्रश्चिम के प्रवाइथ होने लगी, डी टेरा के अनुसार, हिम योग से पूरु कारा कुरम वे लद्दाक प्रदेश की नदीयों का फ्रवाइथ होने वाली उस इत पड़ेगा कि किसी इस्तान की इसलाक्रती, भुगर्विक सरचना, वहां की चत्तानों का की गठोर्ता और कॉमलता का स्तर, विबिन समय में होने वाले विबिन प्रकार की जो भुगर्विक गठना है, उनका प्रवाव नदियों के प्रवाइथ मार्ग पर पड़ता है, उस जल विबाजकों से दो वीपरी दिशाओं में होने लगता है, इस परकार दीरे दीरे आगे एक आलांतर में नदियों का क्रम बनता है, बिगठता है और पुने नहीं बुगर्विक गठनाओं के द्वारा उनका क्रम मोडिफाई होता रहता है, आज की वीडियो में इतना, नेक्स्ट वीडियो में हम सिंदो नदी करम के बारे में चर्चा फ्रारम करेंगे, धन्यवाद.